इसमें सात तरीके के बीज हैं, जैसे गेहूं, जौ, चना और तो हमारा sawan ना थोड़ा सा पीछे चलता है। वाह! जो शहर वाले हैं वो चाहते हैं सुकून भरी ज़िंदगी, और जो गांव में हैं, जो, जो लोग हैं वो थोड़ी फैसिलिटीज़ चाहते हैं। हे गाइस, तो एक नई सुबह आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पे Uma एंड family पे। तो गाइस फ़िलहाल सुबह हो गई है, टाइम हो रहा है अभी साढ़े दस के आसपास बज रहा है। फ़िलहाल मौसम अभी तो ऐसा बंद बंद सा लग रहा है और आए हुए हैं आसमान में काले काले बादल। अब ये बरसते हैं या नहीं इस बात का तो पता नहीं। आ, इन काले काले बादलों को देख के बचपन की एक बात याद आ रही थी आ, कि मेरी मम्मी की जो दादी हैं वो बोला करती थी कि काले बादल जी को डराते, सफ़ेद बादल बादल लाते, सॉरी बारिश लाते। तो let's see कि बारिश होती है या नहीं। वैसे तो मौसम विभाग से अलर्ट है दो तीन दिनों का, कल भी अलर्ट था, लेकिन कल तो इतनी अच्छी धूप आई थी और बच्चों के स्कूलों की छुट्टी थी, सारे स्कूल बंद थे और मौसम इतना ज़्यादा अच्छा हो गया। और जिस दिन स्कूल खुले रहते हैं उस दिन मौसम बरसने लगता है। पता नहीं ये क्या चल रहा है, अलर्ट वाले दिन धूप आ जाती है और बिना अलर्ट वाले दिन बारिश होने लगती है, बहुत ख़तरनाक। चलिए देखते हैं आज का दिन भर कैसा रहता है। फ़िलहाल हम लोग शुरुआत कर लेते हैं आज के व्लॉग की, और व्लॉग की शुरुआत करते हैं आपको आज का मौसम दिखा के। सो गाइस, ये लगे हुए हैं आसमान में बहुत ज़्यादा बादल और आसमान पूरा भरा पड़ा है बादलों से, सन कहीं पे दिखाई तो नहीं दे रहा है। और देखें बरसात होती है या नहीं, ये तो भाई ये बादल ही जाने। और फिलहाल ये रहा हमारे यहाँ से व्यू पूरा का पूरा। आजकल इतनी ज़्यादा ग्रीनरी है, इतनी ज़्यादा ग्रीनरी है कि आ, मतलब थोड़ी सी भी दूर जाने में डर लग रहा है कि कोई कीड़े वगैरह सांप वगैरह ना आए हों। और हर जगह जहाँ पे भी देखो ना वहाँ पे हरा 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 ही है। तो गाइस ये तो था आज का मौसम। अब देखते हैं बच्चे आज क्या कर रहे हैं। बच्चे हो गए हैं शैतान, जो कि मैं बता चुकी हूँ आपको पहले भी। और बच्चे, बच्चों के मामा जी आए हुए हैं क्योंकि स्कूल की तो छुट्टी है ना। हूँ कहाँ है बेटा?
सीजू कहाँ है सीजू?
वो ये इसे मिट्टी खानी होती है। नन्ही प्रणाम करो बेटा, प्रणाम करो। ये खुश रहो। इतना बड़ा, कितना बड़ा नंदा, देखो कितना बड़ा बाबू।
जय। नानी के भी करो तो जल्दी से। जाओ बेटा, नानी के भी प्रणाम। जय। कितना बड़ा, इतना बड़ा।
इतना बड़ा। मामा के भी मामा के भी।
मामा के भी जाओ बेटा, थोड़ा चलना पड़ेगा तो आलस कर जाएगी। पास आओ मामा जी, प्रणाम लेना है तो।
आओ आओ जल्दी आओ।
लो करो प्रणाम।
नंदा प्रणाम करो।
प्रणाम करो। जीते रहना कितना बड़ा।
ये इतना बड़ा, ये तो कुछ नहीं करेगा।
प्रणाम करो। प्रणाम करो। प्रणाम करो।
नक्शु प्रणाम, प्रणाम करो बेटा।
मुँह में मिट्टी मुँह में मिट्टी डाल क्या?
आपके मुंह में क्या है? मुंह खोलो।
अरे कुछ भी है।
नंदा मुंह में क्या है दिखाओ, आ करो नंदा, आ, आ करो। उठो उठो नंदा, दूर जाओ।
सीजू का
शैतानी। नंदा वाव कहाँ है बेटू? कहाँ है वाव? कहाँ है? ये, ये है, ये है वाव। मम्मी के सर पे कंघी। मम्मी से मैंने बोला मम्मी आप ग्रीन वाला सूट पहनो, तो मम्मी आजकल बस रोज ग्रीन वाला सूट पहन रही है। है मम्मी, है मम्मी।
sawan लग रहा है sawan.
<laughs> मम्मी से मैंने बोला sawan में ग्रीन कलर के कपड़े पहनना, तो मम्मी रोज हरे हरे कपड़े पहन रही हैं। सो गाइस, जो हमारे घर के ठीक नीचे ये घर दिखता है, ये बेचारा किसी दिन बिल्कुल हिष्ट पुष्ट ये घर था और आज इसकी हालत ऐसी हो गई है। <laughs> सो गाइस, पहाड़ में जीवन बहुत ज़्यादा सुकून भरा, बहुत ज़्यादा खूबसूरत तो होता ही है। आपको इतने सुंदर सुंदर व्यूज़ दिखते हैं, इतना सब कुछ बहुत अच्छा होता है, लोग इतने अच्छे होते हैं। पर गाइस परेशानियां भी साथ में बहुत सारी होती हैं। जैसे अगर कुछ इमरजेंसी है, हॉस्पिटल वगैरह जाना है तो ऐसी कुछ भी फैसिलिटी नहीं मिल पाती है, आपको दूर जाना होता है तो जिसमें जिसमें आने जाने में काफ़ी टाइम भी लग जाता है। इसके अलावा जैसे शहरों में है आजकल तो होम डिलीवरी हो जाती है, अगर आपको कुछ छोटा मोटा सामान भी मंगवाना है तो भी आपके बिल्कुल डोर स्टेप पे सामान पहुंच जाता है। लेकिन पहाड़ों में या ऐसे इलाकों में ऐसा नहीं होता है, आपको छोटे से सामान के लिए भी काफ़ी दूर जाना होता है। रोड है बट रोड तक जाने के लिए भी आपको कुछ टाइम लगता है और मतलब थोड़ा बहुत कठिनाई भरा जीवन होता है। तो यही होता है कि अगर आपको खूबसूरती देखनी है, अगर आपको गुलाब की खूबसूरती देखनी है तो उसमें थोड़े बहुत कांटे भी होते हैं। जो शहर वाले हैं वो चाहते हैं सुकून भरी ज़िंदगी, और जो गांव में हैं, जो, जो लोग हैं वो थोड़ी फैसिलिटीज़ चाहते हैं। अगर ये सारी चीज़ें इंसान को मिल जाएं तो फिर क्या ही बात हो।
बारिश लग रही है बारिश?
कहाँ हो रही नंदा बारिश? आज तो बारिश नहीं है। नहीं है बारिश कहाँ है?
इधर
हेलो गाइस
नंदिनी आप क्या खा रहे हो बेटा?
कैसे हुआ है? हाँ।
अच्छा टीथ दिखा दो अपने। ये ब्यूटीफुल नक्शु।
रोज ही रोज ही साफ़ करो।
नक्शु आप खांसी कैसे करते हो? कैसे होती है खांसी आपको? नक्शु ने सुन ली है अपनी नानू की आवाज़ तो उसे अब नानू के पास जाना है और नंदिनी ने नक्शु के पीछे पीछे जाना है।
नक्शु कहाँ जा रहा बेटा?
नहीं आजा बाहर आ आ बाहर
नक्शु कहाँ जा रहे हो? नक्शु को खांसी कैसे होती है? कैसे होती है खांसी? नक्शु खांसी कैसे होती है प्रभु?
आजा।
खांसी कैसे होती है? गाइस पापा के लिए लेके जाते हैं पपीता। पापा कर रहे हैं ऊपर आराम। और मैं आपको जो दिखाती हूँ उत्तराखंड के कल्चर की एक और चीज़। इस जो मैं आपको दिखाने वाली थी वो है ये। तो ये है harela. गाइस इसमें सात तरीके के बीज हैं, जैसे गेहूँ, जौ, चना और तिल। ऐसे ही सात तरीके के बीज हैं जिन्हें दस दिनों के लिए बोया जाता है और हरेले वाले दिन इसे काट दिया जाता है। सो गाइस वैसे तो sawan स्टार्ट हो चुका है, हर जगह पे हरियाली आपको इस चीज़ का सबूत है और उसके अलावा बहुत सारे लोगों का के हिसाब से sawan स्टार्ट हो चुका है, लेकिन हम पहाड़ियों में स्पेशली हमारे साइड में उत्तराखंड में जो harela होता है ना, उसके उसके दिन से जो है sawan स्टार्ट माना जाता है। तो harela है परसों मंडे के दिन, तो मंडे से ही माना जाता है कि sawan स्टार्ट हुआ है। तो हमारा sawan ना थोड़ा सा पीछे चलता है और जो ये harela होता है ना, इसे जो है रोशनी में नहीं रखा जाता है। तो जो जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होती है जो सन लाइट में, तो वो इन पौधों के साथ नहीं होती है, इसलिए इनका कलर जो है येलो ही होता है। तो ये थी हरेले के बारे में बातें। तो चलिए अब नीचे चलते हैं। यहाँ बच्चे खा रहे हैं पपीता।
तू कैसे हुआ है?
इन्हें पपीता बहुत पसंद है, पपीता और बनाना ये बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं वैसे, है ना मम्मी? बाय बाय नक्शु। मैं मुझसे करो बेटा, मुंह पूरा ठूसा हुआ है।
ऊपर देखो ऊपर।
जल्दी उठो जल्दी उठो।
गेट अप, हाँ हाँ खड़े हो जाओ बेटा। वेरी गुड, ये ये तक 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 तक, वाह लड़की, हाँ वाह वाह, अरे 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 अरे।
आजा। टिट्टी करके
अब आ गया है बच्चों का बड़ा वाला मामा, है पवन मामा आ गए हैं।
नक्शु आप लड़ाई करते हो। पंखा का है पंखा? फ़ैन का है?
ओ नन्ना अपना मंकी मामा को दे दो। ओ गिर गई।
लाओ। इधर दे दो इसको सुला दो ऐसे ऐसे सुला दो नक्श के जैसे।
नहीं। सुला दो बेटा, आप सुलाओ।
ऐसे पकड़ के ना ऐसे कर दो। कैसे कर दो?
नन्ना खड़े, नन्ना नन्ना मैया, अरे खो गया। अच्छा ये क्या कर रहा है ये?
जी।
चिल्ला रहा है, वो तो आप चिल्ला रही हो बेटा।
ऐसे सुला दो इसको ऐसे करके। ये लो। बारिश होने लगी बाहर से।
नन्ना बाहर बारिश आ गई।
बारिश?
नक्शा बारिश कहाँ आ रही बेटा?
बारिश?
कहाँ आ रही?
कहाँ है बारिश?
बारिश आ रही है।
बारिश कहाँ है? बाहर से। नंदिनी अपने।
सो गाइस हो रही है बारिश और पापा चले गए धारा के पास। ये देखिए, ये रहे पापा। तो गाइस फ़िलहाल टाइम हो रहा है शाम के छः और हमारी चल रही है चाय। और फ़िलहाल मौसम अभी भी बंद ही है, बादल अभी भी काले लगे हुए हैं और पहले से कुछ ज़्यादा लगे हुए हैं। और बीच में हुई थी थोड़ी बहुत बारिश, लेकिन अभी मौसम बंद ही है और ये सबसे ज़्यादा ख़राब मौसम होता है, ना तो बारिश ही हो रही है और ना ही धूप ही निकली हुई है। और देखते हैं अभी रात में शायद से बहुत तेज़ बारिश होने वाली है। और करते हैं व्लॉग का एंड। आई होप आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। और मिलते हैं कल फिर एक नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।